प्रॉब्लम नंबर 16 को देखो बच्चों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है यार, देख लो। आपसे कह रहा है draw a plot showing the variation of the photo electric current. देखो आपको एक चीज बता दें, अगर आपके पास एक फोटो सेंसिटिव प्लेट है और उस पर फोटोन आके गिर रहे हैं तो फोटोन के गिरने की वजह से इलेक्ट्रॉन्स निकलने शुरू हो जाते हैं, जिसको आप फोटो इलेक्ट्रॉन्स कहते हो। अगर फोटो इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं और आपने यहाँ कहीं पर एक पॉजिटिव पोटेंशियल की प्लेट लगा दी है तो ये सारे के सारे इलेक्ट्रॉन इस पॉजिटिव प्लेट पर आने शुरू कर देंगे, तो इसको बोलते हैं प्लेट का पोटेंशियल। अब जाहिर सी बात है, मैं ये कह रहा हूं कि इलेक्ट्रॉन्स आए और इसने जल्दी से इसको अट्रैक्ट करना शुरू कर दिया क्योंकि मैंने इसको पॉजिटिव प्लेट दे रखा। तो होगा क्या, एक कंडीशन ऐसी आ जाएगी, पहला शुरुआत में क्या होगा, शुरुआत में ये होगा कि इलेक्ट्रॉन से निकले एकदम से पहुंच गए, और बहुत सारे इलेक्ट्रॉन निकले एकदम से पहुंच गए, तो क्या होगा, करंट बढ़नी शुरू हो जाएगी। लेकिन एक कंडीशन ऐसी आएगी जितने इलेक्ट्रॉन एमिट हो रहे हैं वो सारे के सारे इलेक्ट्रॉन एट अ टाइम उस कलेक्टर प्लेट पर जा भी रहे होंगे, तो उस कंडीशन में करंट जो होती है वो सैचुरेशन मोड में चली जाती है। मतलब करंट ऐसा बढ़ना शुरू करेगी, बढ़ेगी बढ़ेगी, फिर एक कंडीशन ऐसी आ जाएगी कि वो सैचुरेट हो जाती है। अब मुझे एक बात बताओ, मैं ये कह रहा हूं कि ये आप जो है किन्हीं दो मेटल के लिए बात कर रहे हो, या फिर आप दो मेटल के लिए बात कर लो या दो फ्रीक्वेंसी की बात कर लो, दो फ्रीक्वेंसी की बात कर लेता हूँ। अगर मैं कम फ्रीक्वेंसी का फोटोन डाल रहा हूँ तो जाहिर सी बात है जो फोटो इलेक्ट्रॉन्स एमिट हो रहा होगा उसकी एनर्जी भी कम होगी। जब एनर्जी कम होगी तो उसके लिए जाहिर सी बात है स्टॉपिंग पोटेंशियल भी कम होगा, क्योंकि स्टॉपिंग पोटेंशियल वो पोटेंशियल होता है जो उस फोटो इलेक्ट्रॉन्स को एमिट होने से रोक दे। तो जाहिर सी बात है जब काइनेटिक एनर्जी कम है तो मुझे कम निगेटिव पोटेंशियल लगाना पड़ेगा इसको रोकने के लिए। लेकिन अगर ज़्यादा मैंने फ्रीक्वेंसी इंसिडेंट करा दी तो जाहिर सी बात है जो फोटो इलेक्ट्रॉन्स निकलेगा वो ज़्यादा एनर्जी का निकलेगा, तो उसको रोकने के लिए मुझे उतना ही निगेटिव में स्टॉपिंग पोटेंशियल लगाना पड़ेगा। इससे ये पता चलता है कि जैसे जैसे आप फ्रीक्वेंसी को बढ़ाते जाओगे वैसे वैसे स्टॉपिंग पोटेंशियल भी बढ़ता चला जाएगा। तो क्वेश्चन देखो आपसे ये कह रहा है कि ठीक है बता दे in which case will the stopping potential be higher, justify your answer. तो पहली बात तो मैं दो फ्रीक्वेंसी के लिए, दो फ्रीक्वेंसी के लिए मैं करंट जो कि सैचुरेशन मोड में भी आ जाती है, मैं फोटो इलेक्ट्रिक करंट का ग्राफ प्लॉट करूंगा, ठीक है, दो डिफरेंट फ्रीक्वेंसी के लिए, साथ में किसका, कलेक्टर पोटेंशियल के बीच में। तो कलेक्टर पोटेंशियल के बीच में और फोटो इलेक्ट्रिक करंट के बीच में मुझे ग्राफ प्लॉट करना। तो ये है फोटो इलेक्ट्रिक करंट जो कि मैंने वाई एक्सिस पर ले रखा और यहाँ पर ले रखा है मैंने कलेक्टर पोटेंशियल। अब देखो जैसे जैसे पोटेंशियल पॉजिटिव होगा वैसे वैसे इलेक्ट्रॉन जो है बहुत तेजी से जाकर के उसकी तरफ को अट्रैक्ट हो जाएंगे और करंट सैचुरेशन मोड में चली जाएगी। थोड़ी देर के लिए बढ़ेगी फिर सैचुरेशन, थोड़ी देर में बढ़ी फिर सैचुरेशन मोड में, थोड़ी देर के लिए बढ़ी फिर सैचुरेशन मोड में।
अब ये दो बार इसलिए दिखाया गया है क्योंकि आप दो डिफरेंट फ्रीक्वेंसी यूज कर रहे हो, तो जाहिर सी बात है जिसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी उसके लिए स्टॉपिंग पोटेंशियल जो कि अपने आप में निगेटिव होता है वो ज़्यादा होगा, और जिसकी फ्रीक्वेंसी कम होगी उसके लिए स्टॉपिंग पोटेंशियल भी कम होगा। तो यहाँ से आपको क्लियर पता चल गया कि जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है ना, जिसको आप रिटार्डिंग पोटेंशियल कह रहे हैं, ये आपके सामने वी ज़ीरो टू दूसरी वाली फ्रीक्वेंसी के लिए कम निकल कर आएगा, क्योंकि दूसरी वाली फ्रीक्वेंसी पहली वाली से कम है। तो इससे साफ साफ पता चल गया है कि पहली वाली फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है तो इसके लिए स्टॉपिंग पोटेंशियल भी ज़्यादा होगा। मैंने इसको कई बार रिपीट कर दिया, सीबीएसई ने इस क्वेश्चन को पूछा हुआ है, इग्नोर मत करना, अच्छे से प्रैक्टिस कर लो, समझ लो चीज़ों को, प्रैक्टिस तो आप करते रहोगे। Thank you.